आप लोग देखिए, पहले तो हमारे दांडू हेम्ब्रम और हपनी मारांडी दोनों अभी भी घायल है और दोनों अभी भी घायल रूप से पड़ा हुआ है। सरकार उनका ट्रीटमेंट का कोई व्यवस्था नहीं किया है और दोनों अभी भी अपना जो इलाज नहीं कर पा रहा है। आप लोग सबका मालूम है कि ये जमीन जो था पहले परमेश्वर हेम्ब्रम और दांडू हेम्ब्रम का जमीन था। मोफिल मियाँ और तौफीज मियाँ ने ये जमीन को कब्जा करके रखा था। कोर्ट में केस हुआ, न्यायालय ने ये निर्देश दिया कि एक महीना का अंदर में ये जमीन परमेश्वर हेम्ब्रम और दांडू हेम्ब्रम को प्रशासन सौंप देगा। मतलब ऐसा नहीं है कि जबरदस्ती करना है, ये प्रशासन को कोर्ट ने निर्देशित किया गया कि आप जमीन अपना मालिक का हाथ में वहां पर कर दीजिए, लेकिन प्रशासन ने किया नहीं और प्रशासन के प्रशासन ने किया नहीं, इसलिए आज ये घटना हुई। और इतना बड़ा घटना होने का बाद भी अभी तक जमीन जो असली मालिक है उनको नहीं दे जा रहा है।
ये घुसपैठ का एक उदाहरण है सर।
नहीं देखिए, ये तो मैं इतना ही बताता हूं, एसपीटी कानून लागू है, इसका बाद भी अगर हमारा आदिवासी भाई बहन को न्याय नहीं मिलेगा तो सरकार किस काम के लिए है? रांची में, देश में ये सरकार हल्ला कर रहा है कि हम आदिवासियों के लिए, आदिवासी का जो इंटरेस्ट है उनको प्रोटेक्ट करने के लिए हम लोग सरकार चला रहा हूं। लेकिन आज ये गायबाथान गांव में जो हो रहा है, पाकुड़ में जो हो रहा है, ये देखने का बाद मेरा तो, मैं क्या बोलूं, कोई भाषा ही नहीं है। जो सरकार का मुख्यमंत्री आदिवासी होता है, वो सरकार में अगर आदिवासियों को न्याय नहीं मिलता है तो कहाँ जाएगा आदिवासी लोग?
सर आप गोपीनाथपुर जाने से रोक दिया गया।
देखिए, ये आप तो जानते ही है कि पाकुड़ का डेमोग्राफी कैसे चेंज हो चुका है। साथ साथ में पूरा संथाल परगना का पूरा डेमोग्राफी चेंज हो रहा है। ये देख के बहुत दुख लगा। हमारा पार्टियों का ओर से हम लोग ये परमेश्वर हेम्ब्रम जी और दांडू हेम्ब्रम जी को एक एक लाख रुपया हम लोग देगा कानूनी लड़ाई लड़ने के लिए और अपना ट्रीटमेंट करने के लिए। हमारा पार्टी का ओर से हम लोग दोनों परिवारजनों को एक एक लाख रुपया दूंगा और कानूनी जो लड़ाई होगा आगे उसमें हमारा पूरा पार्टी ये दोनों परिवार का साथ देगा।
सर गोपीनाथपुर जाने से आपको रोक दिया गया, क्या कहेंगे इस पर?
मेरा भी मालूम नहीं है, ऐसे मैं एक प्रदेश का मुख्यमंत्री हूँ, अगर मेरा प्रदेश में झारखंड का मुख्यमंत्री आते हैं मैं कभी मना नहीं करूंगा इस जगह मत जाइए उस जगह मत जाइए।
कल भी मेरा प्रदेश में हरियाणा का मुख्यमंत्री आ रहा है, जहां जाना है जाइए, लेकिन मुझको बोला गया है कि आप गोपीनाथपुर नहीं जा सकते हैं, किस लिए? बंगाल का ओर से और यहाँ से भी घुसपैठिया हल्ला कर सकता है। अगर देश का एक मुख्यमंत्री घुसपैठियों को डर से अगर हम लोग अपने ही इलाका में जा नहीं सकता हूं, तो आप लोग सोच सकता है कि झारखंड का हालत कितना बिगड़ चुका है।
नहीं कोई कुछ नहीं बोलेंगे।
और ये हिमंत बिस्वा लगातार दौरा कर रहे हैं
लगाइए।
और उनका कहना है कि गोपीनाथपुर जाना सरकार ने रोक दिया मुझे जाना।
लगाइए नहीं, इधर आइए ना।
देखिए, यहाँ का नेता इतने निष्क्रिय और ये, ये है कि अब इनका बैटरी हो गया डिस्चार्ज। अब ये इंपोर्ट बैटरी ला करके अपने को चार्ज करने का कोशिश कर रहे हैं। अब यही इनका बचा रह गया।
चलो।